माल्दिव के राश्टपती मौईजू के भारत विरोधी रुख का खामियाजा अब माल्दिव उठाने लगा है और सबसे बड़ा और तकड़ा जटका अब लगा है खुद राश्टपती मौईजू को जब उनकी पार्टी को सियासत की बिसात पर भी एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा है दरसल उसकी वज़े भी भारत विरोध ही बताई जा रही है दरसल राष्टपती बनने से पहले माले के मेयर थे मुईज़ू और मेयर पड छोड़कर राष्टपती का चुनाओ उन्होंने लड़ा और ये चुनाओ जीत गए और ऐसे में माले में हुआ है मेयर पड का उप चुनाओ और इस चुनाओं में ही माल्दिव की जनता ने खासतोर पर माली की जनता ने राश्पती मुईजू को आइना दिखा दिया है उनके इस तरह के परताओं के लिए उन्हें एक तरह से ससा भी दे दी है मुईजू की पार्टी को इस मेर चुनाओं में करारे शिकस्त का सामना करना पड़ा है उनकी पार्टी के उम्मिद्वार माल्दीवियन डोमेक्रिटिक पार्टी के उम्मिद्वार से बहुत पीछे रह गए और ऐसे में माना ये जा रहा है कि जिस तरह का रुख मॉईजू का था उसे लेकर के जनता भी आहत है क्योंकि भारत लगातार उनके एक मित्र देश के तौर पर माल्दियू से विवहार करता रहा लेकिन राश्टपती बनते ही मौईजी का विभार बदला-बदला सा नजर आया मालदियू के परंपरा ये रही कि जो भी वहारा राश्टपती बनता था सबसे पहले वह भारत की यातरा करता था क्योंकि जैसे ही मालदियू बृतानिया हकूमत से आजाद हुआ था उसके बाद भारत ऐसा पहला देश था जिसने देश के दौर्ट पर माल्डियू को मानिता दी थी देश का दर्जा दिया था और तब से ही भारत माल्डियू की लगातार मदद भी करता रहा है ना सिर्फ आर्थिक मदद बलकि सैन्य मदद भी भारत की और से की गई दो ध्रू हेलिकॉप्टर भी दिये गए थे लेकिन वक्त के साथ साथ वहां की लीडर्शिप ने जिस तरह से प्रो चाइना एक्टिविटे शुरू की उसके बाद ना सिर्फ माल्दिव को नुकसान हो बलकि एक बड़े करज के बोज तले भी वो दबा हुआ नजर आ रहा है और ऐसे में ताजा उदारन था मुईजू का जिनोंने परंपरा तोड़ते हुए राश्पती पद संभालते ही भारत का दौरा करने की बजाए कुछ दूसरे भारत विरोधी रुख रखने वाले दे मुईजू के मेर का चुनाओ हुआ और यहां मुईजू की पार्टी को एक करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा और वहां जीती प्रो भारत रुख रखने वाली मालदीवियन डिमोक्रिटिक पार्टी और इनके उमिद्वार ने जीत करके बताया कि दरसल मुईजू की जनत जिस तरह का मुईजू का रुख है उससे बिलकुल पसंद नहीं करती यानि साफ संदेश है कि जिस तरह से मुईजू के कदमों से देश को नुकसान हो रहा है ना सिर्फ आर्थिक तोर पर बलकि अब सियासित की बिसात पर भी एक बड़ा नुकसान उन्हें उठाना पड़ है और उमीद इस से जनता ये कर रही है कि शायद मुईजू आगे भारत विरोधी कोई भी कदम उठाने से पहले अब सौवार सोचेंगे